नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। वीडियो का नाम है गोमती चक्र वॉल्यूम वन। जी हाँ, ये वन वीडियो है, ऐसी दो वीडियोस आपको देखने के लिए मिलेगी। सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आपको जॉब नहीं मिल रही है, मन चाही जॉब नहीं मिल रही है, इंक्रीमेंट या प्रमोशन नहीं मिल रहा है, तो आपको बीस मार्च को गोमती चक्र पांच लेकर शिवलिंग पर अर्पण करने हैं। फिर इक्कीस मार्च को यही पांच गोमती चक्र लेकर शिवलिंग पर अर्पण करने हैं, यानी कि टोटल दस जो है गोमती चक्र शिवलिंग पर अर्पण करने हैं। गोमती चक्र का साइज कम से कम इतना बड़ा होना चाहिए, जितना चाय में मीठा डालेंगे उतना मिठास बनेगी। और ये वाले छोटे छोटे गोमती चक्र भी अवेलेबल है, आपकी मर्जी है कि आपको कौन सा गोमती चक्र लेना है। ये सब गोमती चक्र आपको मेरे पास मिलेंगे। नीचे जो व्हाट्सएप के तीन नंबर दे रखे हैं, उन नंबरों पर कॉल कर कर आप ये गोमती चक्र मंगवा सकते हैं। हम आपको कोरियर करेंगे आपके नाम से पूजित अभिमंत्रित करके। दूसरा उपाय, अगर आप बीमार चल रहे हैं बहुत लंबे समय से, तो ग्यारह गोमती चक्र लेकर अपने सर पे से एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर आपको अग्नि में डालने हैं होलिका दहन के वक्त। लेकिन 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 इस बार होलिका दहन रात्रि नौ बजे के बाद होगा, क्योंकि आठ बजकर पचपन मिनट तक भद्रा है, तो नौ बजे से पहले होलिका दहन नहीं हो सकता। अगर कहीं पर भी होलिका दहन हो रहा है तो कृपया समय का ध्यान रखें, और अगर कोई भी होलिका दहन समय से पहले करता है तो उसे करने दीजिए। कम से कम आप अपने उपाय समय पर कीजिए, नौ बजे के बाद आप करिए। अगर लंबे समय से बीमार है तो ये बीमारी छूमंतर हो जाएगी। दिवाली और होली पर किए गए ये उपाय साल भर के उपाय होते हैं, इसलिए इसे नजरअंदाज बिल्कुल ना करें। तीसरा उपाय, अगर लंबे समय से कोर्ट कचहरी के केसेस में चल रहे हैं, फंसे हुए हैं, पैसा, जमीन, जायदाद, जेवर सब कोर्ट कचहरी में चला गया, लेकिन कोर्ट कचहरी में जाने के बावजूद भी चीजें आपके फेवर में नहीं आ रही हैं, वो आनंद नहीं आ रहा, वो केस अपनी तरफ नहीं आ रहा, तो आपकी जो भी केस की फाइल्स है ना, जिस भी चीज से लड़ते हैं तो बड़ी बड़ी केस की फाइल्स हो जाती है, उन फाइलों के ऊपर से नौ गोमती चक्र घुमाइए। फिर उन नौ गोमती चक्रों को उस व्यक्ति के ऊपर से सरपे से घुमाइए जिसके ऊपर ये केस चल रहे हैं, और उनको आग में स्वाहा कर दीजिए। लेकिन जब भी आप गोमती चक्रों को आग के अंदर अग्नि दहन करें, अग्नि में डालें, तो पीछे मुड़कर नहीं देखना और वहां खड़े होकर कुछ नहीं खाना। बस गोमती चक्र उसमें डालने हैं और निकल जाना है। और इस बार भद्रा होने की वजह से नौ बजे से पहले अगली अग्नि दहन नहीं करना। अगर कर्जा बहुत ज्यादा चढ़ा हुआ है और कर्जा उतरने का नाम ही नहीं ले रहा, तो ग्यारह गोमती चक्र लेकर उन पर अपना अमाउंट लिखकर, जैसे मैंने इस गोमती चक्र पर अपना नाम लिखा है राखी, क्योंकि बड़ा है ना तो इसमें आगे या पीछे आप अपना नाम या अपना जो भी आपका कर्जा है उसका अमाउंट लिख सकते हैं। तो ग्यारह ऐसे बड़े बड़े गोमती चक्र मंगाइए मेरे पास से, उसके ऊपर अपना अमाउंट लिखिए, कितना अमाउंट आपने कर्जा देना है, और उसके बाद उसे अपने सर पे से सात बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर अग्नि दहन कर दीजिए। कम से कम ग्यारह गोमती चक्र होने चाहिए और पीछे मुड़कर मत देखिए। ये उपाय अगली होली तक, उससे पहले ही आपका कर्जा उतारने में आपकी मदद करेगा। तो अपनी मदद स्वयं करें। इसलिए होली से बहुत पहले ही, जबकि अभी बच्चों की परीक्षाएं चल रही है, मैंने ये वीडियो बनानी शुरू कर दी है, क्योंकि समय पर आप गोमती चक्र मंगवाएं। ये गोमती चक्र आप हमें मंगाने के लिए इन तीन नंबरों पर व्हाट्सएप करें, अपना नाम भेजें और अपनी एड्रेस भेजें, और ये गोमती चक्र आपको मुझसे खरीदने पड़ेंगे। ये पूजित होंगे आपके नाम से, प्राण प्रतिष्ठित होंगे, फिर आपको भेजे जाएंगे। तो ये गोमती चक्र आपकी लाइफ बदल सकते हैं। पैसों की दिक्कत हो आपके पास तो ये छोटे गोमती चक्र भी मंगा सकते हैं, पर इसमें नाम लिखने में परेशानी होती है, इसीलिए मैं आपसे सजेस्ट करूंगी कि बड़े बड़े गोमती चक्रों का इस्तेमाल करें। अगर विदेश जाना है आपको और विदेश जाने का सपना पूरा ही नहीं हो पा रहा, आप बहुत पैसा लगा चुके हैं लेकिन बार बार कोई ना कोई दिक्कत या परेशानी बीच में आ जाती है, तो आपको करना क्या है, ग्यारह गोमती चक्र लेने हैं और हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनको अर्पण करने हैं। लेकिन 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 लाल सिंदूर से उंगली के हाथ को हाथ मदद से उस पर राम लिखना है। आपको होलिका दहन वाले दिन ऐसे ग्यारह गोमती चक्र लेकर उस पर राम लिखकर पवन पुत्र हनुमान जी के चरणों में अर्पण करके आना है। प्लस उन्हें ये बताना है कि आप कौन से देश यात्रा करना चाहते हैं। ये तो आप हम सब जानते हैं कि सबसे पहले विदेश जाने वाले पवन पुत्र हनुमान ही थे। सीता तो गई थी, ऑफकोर्स गई थी, लेकिन उनसे उनको ढूंढने के लिए, लंका को ढूंढने वाले कौन थे? हनुमान जी थे। तो ये उपाय आपके लिए बहुत कारगर सिद्ध होगा और आपको विदेश यात्रा करने का मौका मिलेगा। अगर आप गरीबी से परेशान हैं, दिक्कत है, घर के अंदर सुख शांति नहीं है, पैसा नहीं है, तो पहले तो अपने स्वभाव को थोड़ा सा बदलिए, अपनी नेचर को अच्छा कीजिए, फिर कीजिए ये उपाय। ग्यारह दिन तक ग्यारह गोमती चक्र ले लीजिए आप। ग्यारह गोमती चक्र आपने लिए, होलिका दहन वाले दिन सुबह ले लीजिए, ग्यारह बजे के करीब इन गोमती चक्रों को अपने हाथ में रख लीजिए और क्या कीजिए, इन्हें ग्यारह दिन तक लगातार तोड़ना शुरू कीजिए। लेकिन शुरू करना है होलिका दहन वाले दिन सुबह ग्यारह बजे इन्हें तोड़ दीजिए। हर रोज एक गोमती चक्र तोड़ना है। उस गोमती चक्र को तोड़कर जब सूर्य अस्त हो जाए तो अपने घर के दरवाजे के सामने उसे बिखेर देना है हर रोज, क्योंकि ये आप लक्ष्मी जी के स्वागत के लिए कर रहे हैं। ये शुरू करना है होलिका दहन वाले दिन से और लगातार ग्यारह दिन तक करना है। तो आपको जरूरत है ग्यारह गोमती चक्र की। गोमती चक्र कम से कम इतना बड़ा होना चाहिए कि घर के सामने पूरा बिखर जाए, क्योंकि शाम के समय लक्ष्मी जी आती हैं। और आपको अपने घर के मुख्य दरवाजे पे गाय के घी का एक दिया जलाना है। बस ग्यारह दिन कर कर देखिए, कैसी भी गरीबी, दरिद्रता, परेशानी क्यों ना हो, सब छू हो जाएगी।
अब मैं बनाऊंगी अपना दूसरा वीडियो, लेकिन फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, होली ध्यान से खेलिएगा, जमकर खेलिएगा, सबको रंग जरूर लगाइएगा। स्किन खराब हो जाएगी, रंग खराब हो जाएगा, बाल खराब हो जाएंगे, ये सब बाद में सोचेंगे। जो लोग होली नहीं खेलते उनकी जिंदगी में साल भर रंग नहीं बरसते, इसलिए होली खेलना जरूरी है। जय माता दी।
आप लोगों से मेरे हाथ जोड़कर गुजारिश है कि आपको इस वक्त मेरे YouTube channel पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं, तीन नंबरों के सिवा किसी नंबर पर कॉल ना करें, पहली बात। लेकिन कॉल करने का दोस्तों एक समय होता है। आप लोग रात को चार बजे, दो बजे, तीन बजे किसी भी टाइम कॉल करते हैं, एक ऑफिस टाइम होता है। अगर आपको इन तीन नंबरों पर कॉल करना है तो आप इन तीन नंबरों पर सुबह नौ बजे से लेकर रात के नौ बजे तक कॉल करें। प्लीज़ नौ बजे के बाद कॉल ना करें। और इस कार्यक्रम के बाद इस यूट्यूब चैनल पर आपकी मेरी बात बिना अपॉइंटमेंट, मेरी बिना फीस दिए नहीं हो सकती, क्योंकि आप लोग कॉल कर कर सिर्फ इतना बोलते हैं कि राखी जी से बात करनी है, दूसरी तरफ से बंदा आपसे कहता है कि अपॉइंटमेंट लेनी होगी, फिर आप कहते हैं चाहिए तो हमें पता ही नहीं था। तो प्लीज़ आप समझिए, बिना अपॉइंटमेंट के आपकी मेरी बात नहीं होगी। प्लीज़ अपॉइंटमेंट लेकर बात कीजिए। मैं राखी आपको इतना बताना चाहती हूँ कि मेरे ये तीन नंबर हैं। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स चल रहे हैं जिस पे अलग अलग नंबर हैं। आप लोगों के साथ किसी तरह का धोखा ना हो इसलिए मैं आपको नंबर बता रही हूँ। Nine eight one zero seven zero double nine five eight ये एक नंबर है। Nine six four three four seven zero five one two ये एक नंबर है। Nine eight one one zero four seven three nine eight ये एक नंबर है। अगर इन तीनों नंबरों के सिवा आपके पास किसी और नंबर से कॉल आता है, किसी लैंडलाइन से कॉल आता है, तो वो एटलीस्ट मेरे नंबर नहीं है। तो प्लीज़ आप किसी गलत हाथ में ना जाएं, अपने पैसे बर्बाद ना करें, किसी झूठी राखी से अपॉइंटमेंट ना लें। सोच समझ कर विवेक से आप इन्हीं नंबरों पर बात करें और अपॉइंटमेंट लें। तो please do a video call.